दोस्तों, आज हमारे पास है तीन तीन थार। ये आप पहली वाली थार को देख सकते हैं, जिसमें हम लोग मॉडिफिकेशन किया है, बट इसमें हल्का मॉडिफिकेशन किया है। फ्रंट ग्रिल चेंज है, हेडलाइट चेंज है, फोग लाइन प्रोजेक्टर है। ये दूसरी वाली थार है, इसमें क्रोम आइटम भी डला है, डुअल फोग लाइट प्रोजेक्टर है <coughs> और इसका भी हेडलाइट जो है चेंज है और फ्रंट साइड का बम्पर भी चेंज है। इसका भी फ्रंट ग्रिल चेंज है और इसका भी फ्रंट ग्रिल चेंज है। इसकी भी हेडलाइट को आप लोग देख सकते हैं, मैं बाकी का दिखाऊंगा। और एक थार और है हमारे पास, चलते हैं उसकी तरफ। तो यहाँ पर इस थार का जो है मॉडिफिकेशन अभी हो रहा है। यहाँ पर पैड खुल चुके हैं, इसमें दोस्तों आर्मरेस्ट है। और यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर डैम्पिंग सीट डाली जा रही है, जिसमें ब्लूपंक की डैम्पिंग सीट है। कम से कम 40 डैम्पिंग सीट डाल रहे हैं और वो भी ब्लूपंक की। यहाँ पर देख सकते हैं ब्लूपंक की डैम्पिंग सीट को डाला जा रहा है। और फोर चैनल एम्पली कंपोनेंट स्पीकर, ये सारी चीज़ें, आर्मरेस्ट, ये ऊपर का पैनल हम लोगों ने खोल के रखा हुआ है। डैम्पिंग सीट डाल रहे हैं, कहा कि थार में जो नॉइस आती है ना, वो कई लोगों को समझ में नहीं आती, तो नॉइस प्रॉब्लम की वजह से बैड नॉइस को दबाने के लिए पूरा डंपिंग सीट आप लोग हो रहा है। इसमें ब्लूपंक की लार्गो भी लगने वाला है, 980 सेंटा रोजा 980, सॉरी की लार्गो बोल दिया, सेंटा रोजा 980 ब्लूपंक का डलेगा। यहाँ पर आप लोग इसके डीआरएल को देख रहे हैं, डीआरएल का काम यहाँ पे चालू है, कपलर टू कपलर वायरिंग होगी यहाँ पर, और उसका भी काम यहाँ पर चालू है। वैसे तो थार वालों का दिल बहुत बड़ा होता है, थार गाड़ी भी एक नंबर है। थार वाले क्या है ना, काम कराते हैं। इतना तो मैं मान के चलता हूँ कि थार के ऑनर थोड़े अलग ही किस्म के होते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये इसका आर्मरेस्ट है बैक साइड का। सीट कवर हम लोग चेंज नहीं कर रहे हैं। पूरा गाड़ी में काम अभी चालू है। डैम्पिंग यहाँ पर रखा हुआ है, डैम्पिंग पूरा लग रहा है, पूरा ऑल टोटल डैम्पिंग हम लोग लगा रहे हैं इसमें। अगर आपको भी कराना है ये सारी चीज़ें, डैम्पिंग वगैरह ब्लूपंक की लगानी है, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस गाड़ी का काम चालू ही है, क्योंकि इसमें नॉइज़ बहुत आता है। और एक थार और है, उसको भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, उसमें भी बहुत सारा काम हो रहा है। और इसमें फोर गेज एट गेज की वायरिंग किट डाली जा रही है। इसके ओरिजिनल स्पीकर को खोला जा रहा है ताकि इसमें साउंड क्वालिटी को और बेहतर बनाया जा सके। और भी बहुत सारे accessories डल रहे हैं। और इसका बैक साइड का लुक जो वो दो पहली थार दिखाया था, उसके बैक साइड का लुक ये है जो दो थार था। इसमें भी आप देख सकते हैं कि आपको किस तरह का मॉडिफिकेशन कराना है। जैसे कि इसमें हम लोगों ने बैक लाइट को चेंज कर दिया है, बैक लाइट यहाँ पर चेंज है, इसमें क्रोम आइटम नहीं है। मगर जो इसकी बाजू वाली थार है, ये वाली जो थार है, इसमें हम लोगों ने क्रोम आइटम फिट किया है और ब्रेक लाइट वगैरह बाकी सब वही है, रिफ्लेक्टर भी लगा है, इसमें हल्का क्रोम आइटम साइड बीडिंग है। यहाँ पर जो तीसरी वाली थार है उसका वायरिंग अभी हो रहा है। यहाँ पर डीआरएल लाइट जल रही है जो कि इंडिकेटर वगैरह में बाकी काम करेगा। आप इसमें हेडलाइट का भी मॉडिफिकेशन करवा सकते हैं, क्योंकि थार में हेडलाइट अलग ही क्वालिटी का दिखता है। इसका फ्रंट बम्पर हम लोग चेंज नहीं कर रहे हैं, क्योंकि फ्रंट बम्पर चेंज करना थोड़ा अलग हो जाता है, थोड़ा कॉस्टली है, तो फ्रंट बम्पर वही रहेगा।
बाकी डैम्पिंग अगर आपको करवानी है तो डैम्पिंग अगर करवाओगे तो उसका मतलब डैम्पिंग लगवाना एक काम की चीज़ है, क्योंकि डैम्पिंग लगवाने के बाद आप गाड़ी का क्वालिटी देखिएगा। एक थार और है हमारे पास, इसको हम लोगों ने कुछ दिन पहले मॉडिफिकेशन करके दिया था, ये मैं खड़ी करके रख दिया हूँ, बस ये जाने ही वाली है। तो इसमें हम लोगों ने भी मॉडिफिकेशन किया था। दरवाजे के पास स्टिकर स्टिकर ग्रे कलर की ये थार है, तो इसमें हम लोगों ने किया था मॉडिफिकेशन। और मैं बात कर लूँ इस वाले थार की जिसका काम हो रहा था, तो यहाँ पर वायरिंग कंप्लीट है। ये है ब्लू पंक का प्लेयर सेंटा रोजा 980 जो कि हम लोगों ने डाला है विथ कैनवस के साथ में। टायर इन्फ्लेटर सब, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम सब ए टू जेड ओके काम करेगा। ये इसकी एम्पलीफायर है, फोर चैनल एम्पलीफायर है, कंपोनेंट स्पीकर वगैरह भी इसमें डाले जा रहे हैं। सारी चीज़ें ब्रांडेड लग रही है, कपलर टू कपलर वायरिंग हो रही है। तो इसका काम करते गाइस हम लोगों को रात हो चुका है और रात को मैं आपको दिखा रहा हूँ। और इसके बाद एक थार और दिखाऊंगा जिसमें हम लोगों ने हेडलाइट पे काम किया है। ये वाली थार को देख सकते हैं जिसका काम हो रहा था, तो यहाँ पे डीआरएल लाइट इस तरीके से जलेगा, मैं आपको बताना भूल गया था। ये इसकी डीआरएल लाइट है, कुछ इस तरीके से नज़र आएगी ये। तो इसके डीआरएल लाइट को आप लोग देख सकते हैं। पहले हम लोगों ने लेकिन इसको खोला था, इसमें पहले दूसरा लगा हुआ था तो उसको किए हैं। और ये एक और mahindra thar है और इस थार में कुछ नहीं हुआ है, सिर्फ वाइट एलईडी डला हुआ है। इसको भी रात को मैं आपको जला कर दिखाऊंगा। और बाकी उस हेडलाइट को आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर जो पहली वाली जिस थार का काम हम लोग कर रहे थे उसका कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर जिनोम का प्रोजेक्टर लाइट डला हुआ है, यहाँ पर डीआरएल वाली हेडलाइट डली हुई है और भी मॉडिफिकेशन किया है। और इसके फ्रंट ग्रिल को भी हम लोगों ने चेंज कर दिया है, फ्रंट ग्रिल चेंज है, बम्पर इसका हम लोगों ने चेंज नहीं किया है। आप यहाँ पर डीआरएल को देख सकते हैं। बात करें प्रोजेक्टर की तो प्रोजेक्टर बहुत अच्छा है इसका, प्रोजेक्टर में कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। हेडलाइट को आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि हेडलाइट में मोको की एलईडी लाइट हमने 165 वाट की डाली है जो कि अच्छी है। और नीचे भी वही डाला है, नीचे शायद एचआईडी डाला है हम लोगों ने। यहाँ पे डुअल हेडलाइट बल्ब के साथ यहाँ पर ये वाली हेडलाइट आपको देखने के लिए मिलती है। वैसे हेडलाइट चेंज कराना थोड़ा मज़ेदार चीज़ है, क्योंकि थार में हेडलाइट चेंज कराने के बहुत सारे अपने अपने फ़ायदे हैं। तो इसके बम्फर को हम लोगों ने चेंज नहीं किया है, बम्फर वही है। यहाँ पर लाइट जलती हुई आपको दिखाई दे रही है, इंडिकेटर वगैरह, प्रोजेक्टर की वायरिंग अभी हो रही है। प्रोजेक्टर की वायरिंग में करके आपको दिखाऊंगा तब फिर आपको पता चलेगा किस तरीके का इसका काम रहता है, कैसा रहता है। तो इसका काम कंप्लीट हो जाएगा, साउंड तो बहुत अच्छा आ रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइड। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना होगा।